Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस लेक्चर में हम BHU RET यानी banaras hindu university के रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट से रिलेटेड यहाँ पर हम mean, variance, skewness and kurtosis इस टॉपिक्स पर कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है mean, variance, skewness and kurtosis. इस टॉपिक से आपको एग्जाम में two to three questions, two to three MCQs आपको पूछे जाने के चांसेस है। सो मैं आपको बता दूं ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जामिनर आपको क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेना है। और जैसे कि आपको पता है आपके BHU RET के एडमिट कार्ड्स रिलीज हो चुके हैं, उस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है कि आपको एडमिट कार्ड्स को किस तरीके से डाउनलोड करना है। देन उसके बाद मैं आपको बता दूं आपका जो BHU RET का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन, आपके रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट है, ये आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून 2022 को कंडक्ट करवाया जा रहा है। यानी अब से अगर आप डेज काउंट कर ले तो यहाँ पर आपको सिर्फ टू डेज में ही मिलते हैं प्रिपरेशंस के लिए। तो टू डेज में ही आप प्रिपरेशंस कर सकते हो कि आपको किस तरीके से प्रिपरेशंस करनी है, किस तरीके से आपको चीज़ों को फॉलो करनी है, कौन कौन सी चीज़ें, कौन कौन से टॉपिक्स अब इम्पोर्टेंट है, किस पर आपको फोकस रहना है। तो ये सारी चीज़ों पर भी मैं आपको वीडियो बना कर दूंगी। और जैसे कि हमारे स्टूडेंट्स हैं उन पर भी हम आपको बोलते हैं कि किस तरीके से हमारे स्टूडेंट्स को हम आपको बोलते हैं, हमारे जो बैच के स्टूडेंट्स हैं उन्हें भी हम बताते हैं कि कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, किस टॉपिक्स को आपको बार बार रीड करना है। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं सिर्फ दो दिन ही आपके पास रिमेनिंग है, तो इसीलिए हम आपके लिए रिविजन पैकेज लेकर आए हैं जिसमें आपको नोट्स और 1500 plus MCQs and previous year questions की हमने PDF बना रखी है, जिसमें आपको 1500 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखने मिलेंगे जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जामिनर आपको क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर हम ये PDF बनाते हैं। और आपके जो BHU RET के 2016, मैं आपको बता दूं 2016 में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था, 2017 में और 2018 में आपको बहुत कम क्वेश्चंस पूछे जाते थे, उस टाइम पे 5 और 6 ही क्वेश्चंस पूछे जाते थे। देन 2019 से यहाँ पर previous year questions, previous year आपको क्वेश्चंस मिलने, देखने मिलेंगे इस PDF में 2019, 2020, 2021 और 2022। तो यहाँ पर आपको ये सारे सेशंस के PDF देखने मिलेंगे। PDF में हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको देखने मिलेंगे और जो ये कंटेंट है हमारा दोनों ही लैंग्वेज में आपको प्रोवाइड करते हैं, Hindi as well as in English. तो काफी कम फी में हम आपको रिवीजन पैकेज दे रहे हैं और हम आपको गारंटी देते हैं कि हमारे इसी रिवीजन पैकेज में से, जिससे कि आपको पता है 40 मार्क्स के 40 एमसीक्यूज आता है आपको Research Methodology से रिलेटेड, एंड आपको मिनिमम, मिनिमम हमारे इस कोर्स से आ, आपको डायरेक्टली 40 क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं, लेकिन हम लगभग 35 टू 36 एमसीक्यूज स्टूडेंट्स को बोलते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं मिनिमम आपको 35% मार्क्स स्कोर करना आपके BHU RET में, जो आपके जैसे आपको पता है टोटल पेपर आपका 300 मार्क्स का होता है। 300 में से 35% मार्क्स यानी आपको 105 और 110 मार्क्स कुछ स्कोर करना होता है। और आपका जो Research Methodology होता है ये आपका 120 मार्क्स का होता है। तो आप इजीली हमारे इस रिवीजन पैकेज से मैं आपको बता दूं, आपको 110 टू 120 मार्क्स इजीली इजीली आप कैरी कर सकते हो, ये हमारी गारंटी है। तो आपको जल्द से जल्द हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट करना है और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ comment section as well as description box में लिंक प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही हमारे ऐप के थ्रू स्टडी मटेरियल को, आपके रिविजन पैकेज को एक्सेस कर सको। तो जैसे कि मैं बता रही हूँ, आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है, सिर्फ आपके पास टू ही डेज रिमेनिंग है। आपको जल्द से जल्द रिवीजन पैकेज परचेज कर कर आपको जल्द से जल्द आपकी रिवीजन करनी है, जिससे कि आप इजीली आपके BHU RET के एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर पाओ। So that's it and let's begin with the video. First question, if a set of points represent probability density, then the third central moment is the. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है set of points. Set of points का मतलब होता है डेटा, कि आपके पास जो भी डेटा है, जो भी इंफॉर्मेशन है, वो किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी। मतलब आपके पास जो इंफॉर्मेशन है, जो डेटा है, मान लीजिए आपका जो डेटा है कुछ इस तरीके से स्प्रेड आउट है, आपने इस तरीके से आपके डेटा को, आपके इंफॉर्मेशन को स्प्रेड कर लिया। देन इस केस में आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि थर्ड सेंट्रल मोमेंट क्या होगा। मोमेंट क्या होता है बेसिकली कि आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है मोमेंट उसको डिस्क्राइब करता है, आपका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है उस चीज को आपका मोमेंट डिस्क्राइब करता है। तो याद रखिएगा स्टैटिस्टिक में फोर सेंट्रल मोमेंट्स होते हैं। सो वन बाय वन हम देखेंगे वो फोर सेंट्रल मोमेंट्स क्या होते हैं। सो फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट होता है स्टैटिस्टिक में मीन। मीन आपका फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट होता है। सो मीन जिसे हम एवरेज भी कहते हैं, मीन जिसे हम एवरेज भी कहते हैं। सो मीन क्या होता है, जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन की मिडिल वैल्यू, जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन की एवरेज वैल्यू को बताए। सो मीन जिसको हम म्यू से डिनोट करते हैं, ये याद रखना है। मीन आपकी फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट होती है जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन के एवरेज वैल्यू को बताती है। देन Variance, Variance आपकी सेकेंड सेंट्रल मोमेंट होता है। Variance आपका सेकेंड सेंट्रल मोमेंट होता है और Variance बताता है आपका डेटा किस तरीके से स्प्रेड है, कितना ज्यादा स्प्रेड है, कितना कम स्प्रेड है, ये आपका Variance बताता है। सो Variance जिसे हम सिग्मा स्क्वायर से डिनोट करते हैं, आपको याद रखना Variance को हम सिग्मा स्क्वायर से डिनोट करते हैं। Then third central moment, third central moment होता है आपका Skewness. Skewness ये आपका थर्ड सेंट्रल मोमेंट होता है।
Skewness ये बताता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये सिमेट्रिकल है या फिर नहीं। सो, जैसे आप देख रहे हो ये डिस्ट्रीब्यूशन है, अगर मैं इसको बीच से कट करूँ, एग्जैक्ट मैं इसको बीच से पार्ट कर दूँ, तो मुझे ये जो फिगर दिखेगा लेफ्ट और राइट साइड का, ये एक दूसरे के मिरर इमेज दिखेंगे, दोनों भी सेम इमेज दिखेंगे अगर मैं इस डायग्राम को बीच से कट करूँ। मतलब आप ये कह सकते हो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है हमारा ये सिमेट्रिकल है, symmetrical distribution. Okay, so skewness basically ये बताते हैं हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये सिमेट्रिकल है या फिर नहीं। तो Skewness को हम बीटा वन से डिनोट करते हैं। Then kurtosis, kurtosis क्या होता है, जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन के फ्लैटनेस को बताता है कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर ज्यादा फ्लैट है, कहाँ पर पीक पर है आपका डिस्ट्रीब्यूशन, कहाँ पर फ्लैट हो रहा है, ये आपका कर्टोसिस बताता है। सो कर्टोसिस ये आपके फोर्थ सेंट्रल मोमेंट होता है और कर्टोसिस को हम बीटा टू से डिनोट करते हैं। सो याद रखना है आपको ये चार स्टैटिस्टिक में सेंट्रल मूवमेंट्स होते हैं। सो थर्ड सेंट्रल मूवमेंट होता है आपका Skewness. सो यहाँ पर आपका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। Next, for a symmetrical distribution the skewness is, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है तो उस केस में आपके Skewness की वैल्यू क्या होगी। तो डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल कुछ इस तरीके से दिखता है आपका, मतलब आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है। अगर आप इसको हाफ पार्ट में डिवाइड कर दोगे, इसको बीच से आपका कट कर देते हो, तो ये जो लेफ्ट पार्ट है और जो राइट पार्ट है ये एक दूसरे का मिरर इमेज हो जाता है। और उसी तरीके से सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन में आपके जो सेंट्रल टेंडेंसीज होते हैं मीन, मीडियन एंड मोड, ये तीनों भी एक दूसरे के इक्वल होते हैं, आपको याद रखना है। सो, अगर आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल है तो आपके Skewness की वैल्यू, जिसे हम Skewness को बीटा वन से डिनोट करते हैं, तो skewness beta one equal to zero हो जाता है। Skewness बेसिकली यही बताता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है या फिर नहीं है। अगर आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल होता है तो याद रखिएगा हमेशा आपकी जो Skewness है, Skewness की वैल्यू इक्वल टू जीरो हो जाती है। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B equal to zero. Next, the first three moments of a distribution about the mean x bar are 1, 4 and 0. The distribution is. इस क्वेश्चन में हमें first three moments of distribution के वैल्यूज गिवन है 1, 4 and 0 and हमें डिस्ट्रीब्यूशन बताना है कि उस केस में हमारा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है कि आपके पास जो डेटा है कुछ इस तरीके से आपका डेटा आप क्या करते हो ग्राफ में कन्वर्ट करते हो और बताते हो कि हमारा डेटा कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। और आपका जो मूवमेंट होता है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, जो मूवमेंट होता है आपके डिस्ट्रीब्यूशंस के बारे में, आपका डिस्ट्रीब्यूशन जो भी है उसको डिस्क्राइब करता है, उसके बारे में बताता है। अब जैसे हमने देखा था स्टैटिस्टिक में टोटल फोर सेंट्रल मूवमेंट होते हैं। ओके, फोर सेंट्रल मूवमेंट्स होते हैं। उसमें आपका फर्स्ट जो सेंट्रल मूवमेंट होता है वो होता है मीन, जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन की एवरेज वैल्यू बताता है। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट थ्री मूवमेंट्स गिवन है, one, four and zero. So first movement आपका मीन होता है, इसलिए मीन की वैल्यू हो जाएगी वन। देन सेकेंड आपका सेंट्रल मूवमेंट होता है Variance. सो Variance की वैल्यू भी यहाँ पर उन्होंने दे रखी है which is four. Then third central movement जो होता है आपका Skewness होता है। ओके, एंड Skewness की भी वैल्यू उन्होंने दे रखी है विच इज जीरो। तो आपको ये याद रखना है, जैसा हमने प्रीवियस क्वेश्चन करा था सेम क्वेश्चन है, उसी को उस क्वेश्चन को ही इन्होंने मॉडिफाई कर कर पूछा है इस क्वेश्चन में हमें। उस क्वेश्चन में आपको आ, बोला गया था कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है एंड then हमें Skewness की वैल्यू बतानी थी। तो याद रखना है जब भी आपके Skewness की वैल्यू जीरो होती है उस केस में आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। ओके, देन यहाँ पर हमें first and second central moments के भी वैल्यू गिवन थे वन एंड फोर। सो ये बस हमें कंफ्यूज करने के लिए दिया था, लेकिन जब भी आप देखते हो कि आपकी जो Skewness है उसकी वैल्यू अगर जीरो है उस केस में आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो सिमेट्रिकल होगा। आपको इतना याद रखना है बस। So for this question option B here is the right answer, symmetrical. So याद रखना है जब भी आपकी Skewness की वैल्यू जो कि आपका बीटा वन होता है, बीटा वन अगर जीरो हो गया इक्वल टू जीरो, देन आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, आपका जो डेटा कुछ इस तरीके से स्प्रेड होता है वो सिमेट्रिकल होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा symmetrical. Next, the degree to which numerical data tend to spread out about an average value is called. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपके पास जो भी न्यूमेरिकल डेटा होता है, आपके पास जो भी डेटा होता है आप उसको स्प्रेड आउट करते हैं। मतलब मान लीजिए मेरे पास कुछ डेटा है और उस डेटे को मेरे पास कुछ इंफॉर्मेशन है, न्यूमेरिकल डेटा है, मतलब मान लीजिए किसी पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन की मैंने हाइट मेजर कर ली, ये पर्टिकुलर पॉपुलेशन है उसकी उस पॉपुलेशन की और या फिर उस सैंपल की मैंने हाइट मेजर कर ली। हाइट मेजर करने के बाद मेरे पास एक न्यूमेरिकल डेटा हो गया। देन मैं उस न्यूमेरिकल डेटा को ग्राफ में प्लॉट करूंगी, मतलब कुछ इस तरीके से मैं इसको स्प्रेड आउट करूंगी, तो कुछ इस तरीके से मुझे एक ग्राफ मिल जाएगा। तो ये बेसिकली स्प्रेड, कितना स्प्रेड है मुझे ये देखना है कि कितना ज्यादा स्प्रेड है, कितने लोगों की हाइट मैक्सिमम है, कितने लोगों की हाइट मिनिमम है, कितने लोगों की हाइट कम है। तो मैं कुछ इस तरीके से अपने डेटा को प्लॉट कर लूंगी। तो कितना स्प्रेड है मेरे डेटा, कितना ज्यादा स्प्रेड है, ये हमको कौन सा ऑप्शन बताता है। तो याद रखिएगा कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है कितना स्प्रेड है, कितना डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितना ज्यादा स्प्रेड है, वो आपको Variance बताता है। Variance ये आपका सेंट्रल मोमेंट होता है, ये आपकी सेकेंड सेंट्रल मोमेंट होता है जो आपको बताता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कितना स्प्रेड आउट है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। Then option B constants. Constant क्या होता है? जो वैल्यू फिक्स्ड हो, लेकिन Variance क्या होता है, जो यहाँ पर क्या बता रहा है, जो स्प्रेड आउट हो, कितना कैसा स्प्रेड आउट हो वो बता रहा है। कांस्टेंट तो हर बार कांस्टेंट रुकी हुई चीज को हम कहते हैं कांस्टेंट, तो ऑब्वियसली यहाँ पर आपका ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C skewness. Skewness क्या बताता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है या फिर नहीं है। Skewness ये नहीं बताता है कि आपका जो डेटा है वो किस तरीके से स्प्रेड आउट है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो गया। Then option D kurtosis. Kurtosis क्या बताता है, आपके डेटा की फ्लैटनेस, कहाँ पर आपका डेटा फ्लैट है, कहाँ पर आपका डेटा पीक पर जा रहा है, ये आपका कर्टोसिस बताता है। लेकिन कर्टोसिस ये नहीं बताता है कि आपका डेटा कितना स्प्रेड आउट है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो आपका जो डेटा होता है वो कितना स्प्रेड आउट है, कितना कम स्प्रेड है, कितना ज्यादा स्प्रेड है, वो आपका बताता है Variance. सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा Variance, and this is the definition of variance. Next, if the distribution is negatively skewed then the, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नेगेटिवली स्क्यूड होता है तो उस केस में आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो, आपको ये डायग्राम के थ्रू देखना है कि पॉजिटिव स्क्यूड क्या होता है और नेगेटिव स्क्यूड क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया Skewness ये बताता है आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल है या फिर नहीं। तो अगर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल होता है तो आपके Skewness की वैल्यू जीरो होती है एंड उस केस में आपका जो मीन, मीडियन एंड मोड होता है वो इक्वल होता है। एंड ये भी बात याद रखनी है, आपकी Skewness जिसको हम बीटा वन से डिनोट करते हैं वो इक्वल टू जीरो हो जाता है। देन पॉजिटिव Skewness क्या होता है, पॉजिटिव पॉजिटिव स्क्यू क्या होता है, जिसमें आपका जो ग्राफ है वो लेफ्ट साइड में टिल्टेड होता है, आपकी जो टेल है ये लेफ्ट साइड में टिल्टेड होती है। एंड देन नेगेटिव स्क्यू क्या होता है, क्योंकि हमें इस क्वेश्चन में नेगेटिवली स्क्यूड के बारे में पूछ रहा है तो हम नेगेटिवली स्क्यूड को ज्यादा फोकस करेंगे। तो नेगेटिव स्क्यू क्या होता है, जिसमें आपका जो ग्राफ है उसकी टेल राइट साइड में टिल्टेड होती है। तो आपको ये देखना है आपका जो ग्राफ है वो ज्यादातर राइट साइड में टिल्टेड होता है, तो उसे हम कहते हैं नेगेटिव स्क्यूड। अब इस डायग्राम को हम रिफर करेंगे एंड देन ये क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन आपको बता रहा है कि mean is more than mode. Okay, mean ज्यादा है मोड से, लेकिन हम इस डायग्राम में देख रहे हैं तो सब में छोटा मीन है, देन मीन से थोड़ी बड़ी वैल्यू आपकी मीडियन की होगी एंड देन सबसे बड़ा आपकी मोड की वैल्यू होगी। लेकिन आपको ऑप्शन ये बता रहा है कि mean is more than mode, लेकिन ऐसा नहीं है, मीन सबसे छोटा है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन है इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, median is at right to the mode. तो मीडियन का है आपके मोड के राइट में नहीं प्रेजेंट है, बल्कि आपके मोड के लेफ्ट में आपका मीडियन प्रेजेंट है, तो ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन डी देखते हैं, mean is at the right to the median. तो मीन आपके मीडियन के राइट में है, ये ऑप्शन बता रहा है, लेकिन नहीं, हम देख रहे हैं इस डायग्राम में मीन आपके मीडियन के लेफ्ट में प्रेजेंट है, ना कि राइट में। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी हम देखेंगे mean is less than mode. So yes, mean आपका जो मीन है वो मोड से लेस है और मीडियन से भी लेस है। सो, इस ऑप्शन में आपको बता रहा है मीन आपका लेस है मोड से। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सो नेगेटिव स्क्यू के लिए आपको ये रिलेशन याद रखना है कि मीन सबसे छोटा होता है, देन उससे बड़ा होता है आपका मीडियन, देन सबसे बड़ा होता है आपका मोड। तो ये आपका नेगेटिव स्क्यू का रिलेशन होता है मीन, मीडियन एंड मोड में। सबसे छोटा आपका मीन होता है, देन मीडियन होता है एंड देन लास्ट आपकी सबसे ज्यादा वैल्यू मोड की हो जाएगी फॉर नेगेटिवली स्क्यूड। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, mean is less than mode, ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। Next, for frequency distribution of a variable x, mean is equals to 32, median is equals to 30. The distribution is, इस क्वेश्चन में हमें मीन की वैल्यू गिवन है विच इज 32, मीडियन की गिवन है 30 एंड हमें डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड आउट करना है कि डिस्ट्रीब्यूशन हमारा उस केस में कैसा होगा, क्या हमारा डिस्ट्रीब्यूशन पॉजिटिवली स्क्यूड होगा, नेगेटिवली स्क्यूड होगा या फिर हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो डिस्ट्रीब्यूशन जब भी हम देखते हैं कि कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है, उस केस में हमें मीन, मीडियन एंड मोड ये तीनों भी सेंट्रल टेंडेंसीज की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें मीन एंड मीडियन की ही वैल्यू गिवन है। So mean, median and mode में कुछ रिलेशन होता है, सो उस रिलेशन को फाइंड आउट करने का एक फॉर्मूला होता है। सो वो फॉर्मूला आपको याद रखना है। फॉर्मूला होगा आपका mode is equals to three into median minus two mean. So ये आपका फॉर्मूला होता है, mode is equals to three into median minus two mean. So हम हमें मीडियन एंड मीन की वैल्यू गिवन है, हम वो सब्सटीट्यूट कर देंगे। सो थ्री इंटू मीडियन की वैल्यू हमें गिवन है thirty minus two into mean की वैल्यू हमें गिवन है which is thirty two. So three into thirty हो जाएगा आपका ninety minus two into thirty two आपका हो जाएगा sixty four. So ninety minus sixty four आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। सो यहाँ पर हमें मोड की वैल्यू पता चल गई है which is twenty six. So mean की वैल्यू आपकी है थर्टी टू, मीडियन की थर्टी एंड मोड की ट्वेंटी सिक्स। तो सबसे छोटी वैल्यू आप देख रहे हो आपकी मोड की सबसे छोटी वैल्यू है। पहले आपकी मोड की वैल्यू सबसे छोटी है, तो मोड आपका सबसे छोटा हो जाएगा। देन उससे बड़ी वैल्यू आपकी है मीडियन की, सो मोड से मीडियन थोड़ा बड़ा हो जाएगा। देन सबसे ज्यादा वैल्यू आपकी मीन की, सो मीडियन से भी बड़ा आपका मीन हो गया। सो यहाँ पर आपके मोड की सबसे लोवेस्ट वैल्यू है, then median and then mean की सबसे हाईएस्ट वैल्यू है। जैसा कि आप देख रहे हो इस डिस्ट्रीब्यूशन में, इस डिस्ट्रीब्यूशन में आपको देखना है, इस डायग्राम में आपको देखना है, ये रिलेशन आपको पॉजिटिव स्क्यूड में देखने मिलेगा। पॉजिटिव स्क्यू में सबसे छोटा आपका मीन है, देन मीडियन है, देन मीडियन है एंड देन यहाँ पर सबसे बड़ा आपका मीन की वैल्यू हो जाएगी। पहले पॉजिटिव स्क्यूड में पहले मोड की सबसे कम वैल्यू होगी, देन उसके बाद आपका मीडियन आता है एंड मीडियन के बाद सबसे हाईएस्ट वैल्यू आपकी मीन की हो जाएगी। सो, यहाँ पर इस केस में आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। दैट्स वाई पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, positively skewed. Next, mesokurtic, platykurtic and leptokurtic are types of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि मेसोकर्टिक, प्लेटिकर्टिक, लेप्टोकर्टिक ये किस सेंट्रल मोमेंट्स के टाइप होते हैं। तो ये तीनों भी आपके कर्टोसिस के टाइप्स होते हैं। अब कर्टोसिस क्या होता है, जैसे हमने देख लिया कर्टोसिस आपकी फोर्थ सेंट्रल मूवमेंट होती है जिसमें आप ये बताते हो कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन की फ्लैटनेस कैसी है, कहाँ पर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है कहाँ पर ज्यादा है, कहाँ पर पीक पर जा रहा है, ये आपका कर्टोसिस बताता है। सो कर्टोसिस के भी तीन टाइप्स होते हैं, मेसोकर्टिक, प्लेटिकर्टिक एंड लेप्टोकर्टिक। सो ये तीनों भी क्या होते हैं इस डायग्राम के थ्रू हम समझते हैं। जैसे मेसोकर्टिक, मेसोकर्टिक क्या होता है, ये सेम आपके नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की तरह दिखता है। जैसे यहाँ पर इस फिगर में आप देख रहे हो ब्लैक जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ब्लैक में जो ये फिगर है ये आपका हो जाता है मेसोकर्टिक। ये आपका बताता है कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, नॉर्मल है, ये सेम उसी तरीके से होता है। तो ये मेसोकर्टिक होता है। देन प्लेटिकर्टिक, प्लेटिकर्टिक मतलब ये आपका जो ब्राउनिश कलर में आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये आपका हो जाता है प्लेटिकर्टिक। प्लेटिकर्टिक आप देख रहे हो ये फ्लैट होता है, यहाँ पर इसकी पिक बहुत कम होती है, पिक बहुत कम है और आपका जो डेटा है यहाँ पर बहुत कम आ, होता है। यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत कम स्प्रेड होता है, यहाँ पर आपका जो डेटा है बहुत कम फ्लैट होता है, ज्यादा फ्लैट नहीं होता है। देन उसी तरीके से लेप्टोकर्टिक, लेप्टोकर्टिक ये कुछ इस तरीके से आपका डायग्राम दिखेगा, कुछ इस तरीके से आपकी फिगर दिखेगी जिसमें आपका जो डेटा होता है बहुत ज्यादा यहाँ पर स्प्रेड आउट होता है, तो आपका ये होता है लेप्टोकर्टिक। याद रखना है लेप्टोकर्टिक को आप पॉजिटिव कर्टोसिस भी कहते हैं एंड प्लेटिकर्टिक को आप नेगेटिव कर्टोसिस भी कहते हैं एंड मेसोकर्टिक को आप मेसोकर्टिक ही कहते हैं बेसिकली। यहाँ पर उसका के लिए कुछ नाम नहीं होता है, बस आपको याद रखना है लेप्टोकर्टिक में बहुत ज्यादा हाई पीक होती है, देख रहे हैं आप यहाँ पर बहुत ज्यादा हाई पीक होती है और ये आपका पॉजिटिव कर्टोसिस भी हम कहते हैं लेप्टोकर्टोसिस को, सॉरी लेप्टोकर्टिक को, एंड प्लेटिकर्टिक को हम नेगेटिव कर्टोसिस भी कहते हैं जो बहुत ज्यादा फ्लैट होता है, कुछ इस तरीके से होता है, उसकी पीक भी बहुत कम होती है। एंड मेसोकर्टिक ये आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की तरह दिखता है। तो ये तीनों भी आपके कर्टोसिस के टाइप होते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा कर्टोसिस। नेक्स्ट।
The kurtosis of any univariate normal distribution is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल हो तो उस केस में आपकी कर्टोसिस की क्या वैल्यू होगी। सो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब आपका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से हो, उसे हम कहते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है जिसे हम मेसोकर्टिक भी कहते हैं, उस केस में आपकी कर्टोसिस, कर्टोसिस जिसे हम बीटा टू से डिनोट करते हैं, उसकी वैल्यू हो जाती है आपकी थ्री, इक्वल टू थ्री। याद रखिएगा जब भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल हो, मतलब कुछ इस तरीके से हो, अगर आपका डिस्ट्रीब्यूशन मेसोकर्टिक हो उस केस में आपकी कर्टोसिस यानी बीटा टू की वैल्यू थ्री हो जाती है। देन हम रिमेनिंग कर्टोसिस के बारे में देख लेते हैं, जैसे लेप्टोकर्टिक। लेप्टोकर्टिक को हम पॉजिटिव कर्टोसिस भी कहते हैं। पॉजिटिव कर्टोसिस की वैल्यू और लेप्टोकर्टिक की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन थ्री होती है, याद रखिएगा। लेप्टोकर्टिक जिसे हम पॉजिटिव कर्टोसिस भी कहते हैं, उसकी वैल्यू थ्री से ग्रेटर होती है एंड प्लेटिकर्टिक, प्लेटिकर्टिक की वैल्यू हमेशा थ्री से लेस होती है और मेसोकर्टिक की इक्वल टू थ्री होती है। प्लेटिकर्टिक जिसे हम नेगेटिव, नेगेटिव कर्टोसिस भी कहते हैं, याद रखिएगा। पॉजिटिव कर्टोसिस की थ्री से ग्रेटर देन वैल्यू, थ्री से ज्यादा वैल्यू होती है आपकी पॉजिटिव कर्टोसिस की, जिसे हम लेप्टोकर्टिक भी कहते हैं। नेगेटिव कर्टोसिस जिसे हम प्लेटिकर्टिक भी कहते हैं, उसकी वैल्यू थ्री से कम होती है, लेस देन थ्री होती है। एंड मेसोकर्टिक जिसे हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हैं, उसकी वैल्यू, उसकी कर्टोसिस की वैल्यू, इस केस में अगर आपका मेसोकर्टिक यानी आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल हो तो उस केस में आपकी कर्टोसिस की वैल्यू इक्वल टू थ्री हो जाती है। So for this question option B here is the right answer, three. Next, which of the following statement is or are correct regarding kurtosis of the data? इस क्वेश्चन में हमें कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है रिलेटेड टू कर्टोसिस और हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। जैसे कि मैं आपको हर एक क्वेश्चन को समझा रही हूँ with the help of diagram, तो ये सारे डायग्राम आपको एक, एक, एक बार अच्छे से याद कर कर जाना है, तो आप कभी नहीं भूलोगे ये सारे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट के लिए आपको डायग्राम मस्ट है, आपको याद ही रखना है, तभी आप ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। ये सारे फोर सेंट्रल मूवमेंट्स को आप याद रख पाओगे। तो जैसे कि इस क्वेश्चन में हमें कर्टोसिस के टाइप से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है, हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। So with the help of diagram हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको गिवन है, positive kurtosis indicates relatively flat distribution. So positive kurtosis आप ये बता रहा है कि पॉजिटिव कर्टोसिस का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो फ्लैट होता है। सो हम इस डायग्राम में देखते हैं पॉजिटिव कर्टोसिस किसे कहते हैं, लेप्टोकर्टिक को। लेप्टोकर्टिक को हम कहते हैं positive kurtosis. So positive kurtosis का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो फ्लैट नहीं होता है बल्कि पिक्ड होता है, बहुत ज्यादा हाई होता है इस पॉइंट पर, तो इसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा पिक्ड होता है आपके पॉजिटिव कर्टोसिस में, फ्लैट नहीं होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा।
Then option B, negative kurtosis indicates a relatively peaked distribution. Negative kurtosis जिसे हम प्लेटिकर्टिक कहते हैं, ये आपका हो जाता है नेगेटिव कर्टोसिस। नेगेटिव कर्टोसिस का डिस्ट्रीब्यूशन फ्लैट होता है, ना कि पीक्ड होता है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो फ्लैट होता है, पीक्ड नहीं होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए भी इनकरेक्ट है, देन ऑब्वियसली आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option D, none of the above. So इस क्वेश्चन में आपका एक भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। सो करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगा, हम एक बार फिर से देख लेते हैं। पॉजिटिव कर्टोसिस जिसे हम लेप्टोकर्टिक कहते हैं, उसमें आपका डिस्ट्रीब्यूशन पिक्ड होता है, बहुत ज्यादा हाई होता है। देन प्लेटिकर्टिक, प्लेटिकर्टिक जिसे हम नेगेटिव कर्टोसिस कहते हैं, नेगेटिव कर्टोसिस में आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो फ्लैट होता है, बहुत ज्यादा पिक नहीं होता है। और मेसोकर्टिक में, मेसोकर्टिक में आपका डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल होता है, जिसमें आपके मीन, मीडियन एंड मोड ये तीनों भी वैल्यूज एक दूसरे से इक्वल होती है। तो आपको ये याद रखना है। So for this question option D here is the right answer. Next, in symmetrical distribution Q3 minus Q1 is equals to 20, median is equals to 15, Q3 is equal to. इस क्वेश्चन में हमें Q3 minus Q1 की वैल्यू गिवन है विच इज 20, मीडियन की वैल्यू गिवन है 15 एंड Q3 की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। सो, ये क्या है Q3 Q1, सो ये होते हैं आपके क्वार्टाइल्स, ये आपके क्वार्टाइल्स होते हैं जो आपका जो डेटा होता है उसको फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, फोर इक्वल पार्ट्स में आपके डेटा को डिवाइड करते हैं, उससे हम कहते हैं क्वार्टाइल्स। क्वार्टाइल्स बेसिकली आपके डेटा को बताता है कि आपका डेटा किस तरीके से स्प्रेड है। सो, जैसे कि इस डायग्राम में आपको देखना है, ये आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये सिमेट्रिकल है। सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन में आपने क्या करा, क्वार्टाइल्स कर दिया, मतलब आपके डेटा को चार पार्ट में आपने डिवाइड कर लिया। जैसे ये हो जाएगा आपका Q1, देन ये हो जाएगा आपका Q2 एंड ये हो जाएगा आपका Q3। तो इस तरीके से आपने आपके डेटा को फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। ये फर्स्ट पार्ट है, ये सेकेंड, ये थर्ड एंड ये लास्ट इज फोर्थ। यस, इस तरीके से आपने चार पार्ट्स में आपके डेटा को डिवाइड कर लिया, उससे हम कहते हैं क्वार्टाइल्स। देन अब यहाँ पर आप देख रहे हो Q1 का मतलब होता है कि आपका डेटा 25% इस रीजन में लाई कर रहा है। Q3 का मतलब होता है कि आपका जो डेटा है वो 75% इस रीजन में लाई कर रहा है एंड Q2 का मतलब होता है आपका डेटा कुछ इस इस रीजन में लाई कर रहा है। अब इस क्वेश्चन में हमें median and Q3 minus Q1 बस इतनी ही वैल्यूज गिवन है जो कि है 20 एंड 15। तो इस क्वेश्चन में हमें बस इन दोनों ही वैल्यू, यही दो ही वैल्यू गिवन है, मतलब इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन है। सो वो रिलेशन का आपका फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, जो होता है आपका इस इस रिलेशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको फॉर्मूला याद रखना है मीडियन का फॉर्मूला होगा इस केस में Q1 plus Q3 divided by two. तो Q1 plus Q3 हमें पता नहीं है, so Q1 plus Q3 divided by two as it is होगा। देन मीडियन हमें पता है विच इज 15। सो यहाँ पर आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। सो Q1 plus Q3 आपका हो जाएगा 30, 15 इंटू टू हो जाएगा आपका 30। सो ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो गई। देन उसी तरीके से um, हमें क्या गिवन है इस क्वेश्चन में, Q3 माइनस Q1 की वैल्यू हमें गिवन है Q3 माइनस Q1 की वैल्यू जो कि है 20। ये हमारी इक्वेशन 2 हो गई। सो इक्वेशन 1 एंड 2 को हम ऐड करेंगे। ओके, ऐड करने पर आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपका Q1 नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, सो पॉजिटिव और नेगेटिव कैंसिल हो जाएंगे। Q3 यहाँ पर दोनों भी पॉजिटिव है तो ये कैंसिल नहीं करना है आपको। सो यहाँ पर Q3 Q3 2 Q3 हो जाएगा इज इक्वल्स टू, इन दोनों को ऐड करना है, 30 प्लस 20 आपका हो जाएगा 50। सो Q3 is equals to 50 upon 2। So Q3 की वैल्यू आपकी हो जाएगी 25। सो यहाँ पर आपकी जो Q3 की वैल्यू है वो है 25। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A 25। And thank you for watching this video. Good luck with your preparations.